Hello students, welcome to my YouTube channel study की न्यू पाठशाला। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग कक्षा दस विज्ञान अध्याय नौ आनुवंशिकता तथा जैव प्रक्रम के बारे में अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं Anuvanshik lakshan. तो Anuvanshik lakshan क्या होते हैं? तो वह लक्षण जो संतानों में उनके माता-पिता से प्राप्त होते हैं, ऐसे लक्षण को हम Anuvanshik lakshan या वंशागति का लक्षण कहते हैं। ऐसे लक्षण जो संतानों में उनके माता-पिता से प्राप्त होते हैं, ऐसे लक्षण को हम Anuvanshik lakshan या वंशागत लक्षण कहते हैं। इसके बाद है वंशागति या आनुवंशिकता। आनुवंशिकता या वंशागति किसे कहते हैं? आनुवांशिक लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाने की क्रिया को आनुवंशिकता या वंशागति कहते हैं। आनुवांशिक लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचाने की क्रिया को आनुवंशिकता या वंशागति कहते हैं। इसके बाद है Aanuvansiki. क्या है भाई? Aanuvansiki या जेनेटिक्स। तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम आनुवांशिक लक्षणों का अध्ययन करते हैं, उसे हम Aanuvansiki या जेनेटिक्स कहते हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम आनुवांशिक लक्षणों का अध्ययन करते हैं, उसे हम उसे हम Aanuvansiki या Aanuvansiki या जेनेटिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? जेनेटिक्स कहते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे Mendal ka niyam. तो Mendal ka niyam या इसी को आनुवांशिक का anuvanshikta ka niyam कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? anuvanshikta ka niyam. तो सबसे पहले जानते हैं मेंडल। मेंडल कौन थे? तो मेंडल ऑस्ट्रिया देश में ब्रून शहर के एक गिरजाघर में पादरी थे और वहीं पर गिरजाघर के बगीचे में ही मटर के पौधे पर अपना प्रयोग करते थे। तो प्रश्न पूछा जा, पूछा जाता है, मेंडल ने अपना प्रयोग किस पर किया था? तो मटर के पौधे पर किया था। मेंडल कौन थे? मेंडल ऑस्ट्रिया देश में ब्रून शहर के एक गिरजाघर में पादरी थे और वहीं पर गिरजाघर के बगीचे में ही मटर के पौधे पर अपना प्रयोग किया करते थे। इसके बाद Mendal ka niyam या anuvanshikta ka niyam किसे कहते हैं, देखते हैं। प्रत्येक जीव में एक लक्षण के दो विकल्प होते हैं। प्रत्येक जीव में एक लक्षण के दो विकल्प होते हैं, इनमें से केवल एक ही विकल्प जीवों को प्रभावित करता है या इनमें से एक ही लक्षण जीवों को प्रभावित करता है, दूसरा नहीं। इन्हीं लक्षणों के लक्षणों के इन्हीं विकल्पों के आधार पर मेंडल ने एक नियम प्रतिपादित किया जिसे ही anuvanshikta ka niyam कहते हैं। इन्हीं विकल्पों के आधार पर, लक्षणों के इन्हीं विकल्पों के आधार पर मेंडल ने एक नियम प्रतिपादित किया जिसे anuvanshikta ka niyam कहते हैं।
मेंडल को इसी कारण, ग्रेगर जॉन मेंडल को इसी कारण आनुवंशिकता का जनक कहते हैं, फादर ऑफ हेरेडिटी, आनुवंशिकता का जनक कहते हैं। तो मेंडल ने बताया प्रत्येक जीव में एक लक्षण के दो विकल्प होते हैं, इनमें से इन दोनों विकल्पों में से एक ही विकल्प जीवों को प्रभावित करता है और दूसरा नहीं। तो लक्षणों के इन्हीं विकल्पों के आधार पर, लक्षणों के इन्हीं विकल्पों के आधार पर मेंडल ने एक नियम प्रतिपादित किया जिसे हम आनुवंशिकता का नियम कहते हैं। इसी कारण ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवंशिकता का जनक कहते हैं। क्या कहते हैं? आनुवंशिकता का जनक कहते हैं। तो हम लोग पढ़ेंगे मेंडल के नियमों में प्रयुक्त शब्दावलियाँ। मेंडल के नियमों में कौन कौन सी शब्दावलियाँ प्रयुक्त हुई हैं, यहाँ से प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। सबसे पहला है प्रभावी और अप्रभावी लक्षण। क्या है भाई? प्रभावी और अप्रभावी लक्षण। तो विपरीत लक्षणों, हाँ, जब हम विपरीत लक्षणों के पौधों के बीच संकरण कराते हैं, जब हम विपरीत लक्षणों वाले पौधों के बीच संकरण कराते हैं तो पहली पीढ़ी अर्थात एफ वन में केवल एक ही लक्षण प्रकट होता है, दूसरा नहीं। जो लक्षण प्रकट होता है उसे प्रभावी लक्षण और जो नहीं प्रकट होता है उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं। क्या कहते हैं? अप्रभावी लक्षण कहते हैं। तो जब हम हाँ, दो विपरीत लक्षणों वाले पौधों के बीच, दो विपरीत लक्षणों वाले पौधों के बीच जब संकरण कराया जाता है तो पहली पीढ़ी में केवल एक ही लक्षण प्रकट होता है, दूसरा नहीं। जो लक्षण प्रकट होता है उसे हम प्रभावी लक्षण कहते हैं तथा जो नहीं प्रकट होता है उसे हम अप्रभावी लक्षण कहते हैं। इसके बाद है एलिल या एलिलोमार्फ। क्या है भाई? एलिल या एलिलोमार्फ। तो ये जोड़ी में उपस्थित दो विपरीत लक्षण होते हैं। ये जोड़ी में उपस्थित दो विपरीत लक्षण, दो विपरीत लक्षण ऐसे ना, जोड़े में उपस्थित दो विपरीत लक्षण होते हैं जिसे हम एलिल या एलिलोमार्फ कहते हैं। जैसे लंबापन व बौनापन, तो लंबेपन का एलिल बौनापन, बौनेपन का एलिल लंबापन। क्यों? क्योंकि ये जोड़ी में उपस्थित दो विपरीत लक्षण होते हैं। इसके बाद है हमारा संकर। क्या है भाई? इसके बाद है संकर। संकर किसे कहते हैं? तो विपरीत लक्षणों वाले, जब हम विपरीत लक्षणों वाले नर और मादा के बीच संकरण कराते हैं या निषेचन कराने पर उत्पन्न संतान को हम संकर संतान तथा इस विधि को हम इस विधि को संकरण कहते हैं। विपरीत लक्षणों वाले, विपरीत लक्षणों वाले नर और मादा के बीच निषेचन कराने पर उत्पन्न संतान को हम संकर संतान तथा इस विधि को संकरण कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? संकरण कहते हैं। इसके बाद हम देखेंगे समयुग्मनज। क्या देखेंगे? समयुग्मनज। तो समयुग्मनज किसे कहते हैं? जब युग्मक में, जब युग्मनज में, जब युग्मनज में किसी लक्षण के दोनों कारक एक ही प्रकार के होते हैं तो ऐसे युग्मनज को हम समयुग्मनज कहते हैं। जब युग्मनज में, जब युग्मनज में किसी लक्षण के दोनों कारक एक ही प्रकार के होते हैं तो ऐसे युग्मनज को हम समयुग्मनज कहते हैं और इस अवस्था को समयुग्मनजी कहते हैं। इस अवस्था को समयुग्मनजी कहते हैं। इसके बाद है विषम युग्मनज।
तो जब युग्मनज में किसी लक्षण के दोनों कारक एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो ऐसे युग्मनज को हम विषम युग्मनज कहते हैं। जब युग्मनज में किसी लक्षण के दोनों कारक एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो ऐसे युग्मनज को हम विषम युग्मनज कहते हैं और इस अवस्था को हम विषम युग्मनज ही कहते हैं। इसके बाद है फिनोटाइप। क्या है भाई? फिनोटाइप। जीवधारियों की बाह्य संरचना को हम फिनोटाइप कहते हैं। जीवधारियों की बाह्य संरचना को फिनोटाइप कहते हैं। इसके बाद है जीनोटाइप। तो जीवधारी की जीनी संरचना को जीनोटाइप कहते हैं। जीवधारी की जीनी संरचना को जीनोटाइप कहते हैं। इसके बाद है एक संकर संकरण। क्या है भाई? एक संकर संकरण। तो ये एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले नर और मादा के बीच के संकरण को हम एक संकर संकरण कहते हैं। एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले नर व मादा के बीच के संकरण को हम एक संकर संकरण कहते हैं। इसके बाद आता है द्विसंकर संकरण। तो दो जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले नर व मादा के बीच के संकरण को हम द्विसंकर संकरण कहते हैं। साथियों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने मित्रों के पास शेयर कर दें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। धन्यवाद।